A very good evening students, welcome you all in Shanti Kunj online classes. तो बच्चों देखिए, आज हम फोर्थ चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं इनपुट डिवाइसेस थर्ड क्लास का हिंदी मीडियम का। तो देखिए, पहले हम ये जानना ज़रूरी है कि इनपुट डिवाइसेस हमारे होते क्या हैं। इनपुट डिवाइस देखो बच्चों वो होते हैं जो कि जिनकी सहायता से हम कंप्यूटर में डाटा डालते हैं, है ना। और कुछ मुख्य इनपुट डिवाइसेस जैसे कि कीबोर्ड है, माउस है, जॉयस्टिक है, लाइट पेन है, स्कैनर है, माइक्रोफोन है, है ना। तो ये हमारे क्या होते हैं, इनपुट डिवाइस होते हैं, ठीक है। तो आज हम इसी के बारे में पढ़ना स्टार्ट करेंगे। देखिए जो आपको स्क्रीन पे भी दिखाई दे रहा है ना, ये सारे के सारे हमारे क्या हैं, ये देखिए, ये इनपुट डिवाइस में ये लाइट पेन आता है, ये वेबकैम आता है, ठीक है। और देखिए ये देखिए हमारा क्या है, जॉयस्टिक है, है ना। तो आज हम इन सब के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। देखिए ये सारे हैं। ये देखिए पहले हम पढ़ते हैं माउस के विषय में। माउस देखिए बच्चों क्या होता है, माउस एक पॉइंटिंग डिवाइस है। जैसे जैसे हम माउस को पैड अथवा किसी समतल स्थान पर हिलाते हैं, वैसे वैसे पॉइंटर भी उसी के अनुसार कंप्यूटर स्क्रीन पर हिलता हुआ दिखाई देता है, है ना। माउस में दो या तीन बटन होते हैं, ठीक है। तो उसी के अनुसार इन बटनों को दबाने की क्रिया को हम क्या कहते हैं, क्लिकिंग कहते हैं, ठीक है। अब देखिए दो या तीन बटन कौन-कौन से होते हैं। पहला देखिए ये होता है, इसको आप प्रेस करेंगे तो ये होता है आपका कौन सा, बायां क्लिक, ठीक है। ये आपका कौन सा होता है, दायां क्लिक, ठीक है। और ये होता है आपका स्क्रॉल, ठीक है। तो जब आप इन तीनों बटनों की हेल्प लेते हैं, इन्हें प्रेस करेंगे तो वैसे वैसे आपको कंप्यूटर पर भी ये सारी चीज़ें जो हैं वो अपने अनुसार कार्य करती हुई दिखाई देंगी, जैसे कि आप उन्हें इंस्ट्रक्शन देंगे, ठीक है। माउस के पिछले भाग में एक रोलिंग बॉल भी स्थित होती है। इस बॉल के आधार पर ही माउस जो है वो हिलता है। आजकल स्क्रॉल माउस भी प्रयोग में लाए जा रहे हैं। माउस का प्रयोग निर्देश एवं इनपुट डालने के लिए किया जाता है। इसकी मदद से हम सेलेक्ट कर सकते हैं और चित्रकारी करने, चित्र बनाने, खेल खेलने के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होता है जो, ठीक है बच्चों। अब हम देखिए क्या पढ़ते हैं, जॉयस्टिक। ये देखिए जो आप स्क्रीन पे अपनी देख पा रहे हैं, ये क्या है, जॉयस्टिक है, है ना। तो <clears throat> देखिए ये जॉयस्टिक जो है ये क्या काम करती है, ये भी एक पॉइंटिंग डिवाइस है। यह एक लंबवत दंड होता है जो दो तिरछी नली में स्थित होता है, ठीक है। देखिए ये दो तिरछी नली में स्थित होता है। यह नीचे से लचीला होने के कारण किसी भी दिशा में घुमाया जा सकता है, दाएं बाएं, आगे पीछे, आप कहीं भी इसको घुमा सकते हैं। जॉयस्टिक के लचीले होने के कारण इसके द्वारा कर्सर को स्क्रीन पर घुमाने में मदद मिलती है। इसका प्रयोग वीडियो गेम्स खेलने में किया जाता है। ये कर्सर को अच्छी तरह से जकड़े रखता है, जिसका इसे प्रयोग करने में आसानी मिलती है हमें, ठीक है। अब देखिए हम नेक्स्ट पढ़ते हैं लाइट पेन। लाइट पेन देखिए बच्चों क्या होता है, लाइट पेन भी एक इनपुट डिवाइस ही होता है, ये भी एक पॉइंटिंग डिवाइस है। एक टर्मिनल के द्वारा डाटा कंप्यूटर में सीधे ही डाला जा सकता है और मॉनिटर पर वस्तुओं को चिन्हित करने में ये बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है। देखिए जैसे कि ये है ना, इससे आप चीज़ों को बहुत ही आसानी से क्या कर सकते हैं, चिन्हित कर सकते हैं, ठीक है। कि कोई चीज़ आपको अगर स्पेसिफिक वे में दिखानी है, अब देखिए जैसे मैं यूज़ कर रही हूँ, ये जैसे लाइट है, है ना, इसको आप, अगर आपको हाईलाइट करना है तो आप इजीली इसको कर पा रहे हैं, पेन को हाईलाइट करना है तो आप इजीली कर पा रहे हैं इसको, है ना। तो ये भी इसी तरह का एक पॉइंटिंग डिवाइस है, ठीक है। तो लाइट पेन की मदद से स्क्रीन पर स्थित मेन्यू में से पेन की नोक के द्वारा आसानी से विकल्प को सेलेक्ट किया जा सकता है और यह चित्रकारी करने, ग्राफिक कार्य करने और अधिक अन्य चित्र बनाने के लिए इसका हम यूज़ करते हैं। तो बच्चों देखिए आज हम केवल इतना ही पढ़ेंगे। आपके लिए होमवर्क देखिए बच्चों क्या है कि अभी जो आपको हमने चित्र दिखाया ना, देखिए लाइट पेन है, ये जॉयस्टिक है, ये देखिए जॉयस्टिक है, ये माउस है, आपकी बुक में भी दिए हुए हैं इनके चित्र, ठीक है। तो पहले तो आपको चित्र बनाने हैं इनके, ठीक है, जितने भी जैसे माउस है, ये जॉयस्टिक है, और किसका बनाना है, लाइट पेन का बनाना है, ठीक है। और स्कैनर और माइक्रोफोन के बारे में हम अपने नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तो इसमें आपको पांच-पांच लाइनें सबके बारे में लिखनी है, माउस के बारे में भी, जॉयस्टिक के बारे में भी और लाइट पेन के बारे में भी, ठीक है बच्चों। तो ये आपके लिए आज का होमवर्क है, हम अपने नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।